Hello everyone, myself Hemant Mishra, स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Magnet Brains पे, जो प्रोवाइड करता है quality education full course content के साथ। जी हां, फुल कोर्स कंटेंट केजी से लेकर क्लास 12 तक की एजुकेशन आप लोग को दी जाती है एकदम शानदार तरीके से, मजेदार तरीके से। और ऐसा नहीं सिर्फ recorded lecture, live lecture, crash course, e books, e notes, सब कुछ मिलेगा सर। जी हां, सब कुछ मिलेगा, कुछ ऐसा नहीं है जो छोड़ दिया जाएगा या रह जाएगा, भैया सब कुछ प्रोवाइड किया जाएगा एक नंबर तरीके से, शानदार तरीके से, मजेदार तरीके से। और आज लास्ट लेक्चर organic chemistry का, organic chemistry का last lecture, addition and rearrangement reaction, addition and rearrangement reaction, इस पे पढ़ने वाले हैं। सर आपको याद हो तो सब्स्टिट्यूशन हो गई, एलिमिनेशन हो गई। एलिमिनेशन में भी दो टाइप देख लिए sir, one one elimination reaction या अल्फा elimination reaction, और फिर दूसरी बीटा एलिमिनेशन भी हो गया। आज बात करेंगे एडिशन और Rearrangement Reaction. सर ये तो बहुत इजी है, वो दोनों पढ़ ली तो ये तो सर एकदम बच्चों वाली है सर, इजी, एकदम इजी, इजी रिएक्शन है, इजी पीजी जो आप लोग बोलते रहते हो ना, वो पढ़ना है इसमें आज, और बढ़िया तरीके से, कोई दिक्कत की बात नहीं आएगी। बताओ करें चालू करें? तो लास्ट लेक्चर है सर आज, लास्ट लेक्चर, तो एक बार सेशन को लाइक कर दीजिए बढ़िया तरीके से, एक बार सेशन को लाइक कर दीजिए बढ़िया तरीके से, फिर अपन आगे बढ़ते हैं और बढ़िया तरीके से सेशन को समाप्ति के ओर लेके चलते हैं। एकदम नार नार ना नार नार ना करें चालू, बोलो जल्दी करें। यस सर, सर डन, बढ़िया करते हैं और एक नंबर खत्म करेंगे, ठीक है। चलिए ओके, यस आ जाओ सर। क्या है? Reaction which involve combination between two of reactant molecule to give a single molecule of product are called addition reaction, are called addition reaction. हमने कहा अच्छी बात है, जनरली ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, पढ़ो एक बार अच्छे से पढ़ो। सर दो लोग जब मिलेंगे, दो सिंगल मॉलिक्यूल्स जब ऐड होंगे तो एक सिंगल मॉलिक्यूल या फिर प्रोडक्ट तैयार करेंगे जिसका नाम है, और इस रिएक्शन का नाम है addition reaction. एक और बार, एक और बार, एक और बार। सर दो हैं आपके पास, दो आयन से, दो एटम से, दो मॉलिक्यूल से अलग अलग, और इन दोनों को मिलाया जाए, इन दोनों को मिलाया जाए कि एक सिंगल प्रोडक्ट तैयार हो, एक सिंगल क्या तैयार हो, प्रोडक्ट। तो दो लोग मिलके एक ही बना पाए तो दोनों लोग क्या हो गए, ऐड हो गए। इसीलिए इस रिएक्शन को कहा जाता है addition reaction. इसीलिए इस रिएक्शन को कहा जाता है addition reaction. इसीलिए इस रिएक्शन को कहा जाता है addition reaction. कोई दिक्कत, कोई दुख नहीं ना? ठीक है, अभी अपन बताएंगे कैसे होगी ये रिएक्शन। बहुत बढ़िया रिएक्शन है सर, मजा आ जाता है, एक तरफा रिएक्शन है, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं, बिल्कुल डन डना डन डन। अब इसमें क्या होता है आगे देखेंगे। Generally in this reaction one pi bond is cleaved and two sigma bonds are formed. Generally जब भी जो रिएक्टेंट होंगे उनमें डबल बॉन्ड होंगे, मल्टीपल बॉन्ड्स होंगे, और वो मल्टीपल बॉन्ड्स टूटेंगे टूटेंगे, वो मल्टीपल बॉन्ड्स क्या होंगे सर जी, ब्रेक होंगे। वो मल्टीपल बॉन्ड्स क्या होंगे सर जी, ब्रेक होंगे। और जब वो मल्टीपल बॉन्ड्स ब्रेक होंगे तो तैयार करेंगे सर सिग्मा बॉन्ड्स, नए सिग्मा बॉन्ड्स बन के देखने को मिलेंगे। अरे मैं भी करवाऊंगा ना सर, इतनी शानदार रिएक्शन है, मैं भी करवाता हूं बढ़िया तरीके से। तो बात को समझो पहले। Generally in these reactions one pi bond is cleaved and two sigma bonds are formed. दो सिग्मा बॉन्ड्स आपके लिए तैयार होंगे बढ़िया तरीके से, शानदार तरीके से, लाजवाब तरीके से, ठीक है। एक एग्जांपल दिखाऊं, पहले इसका स्क्रीनशॉट लो, ये दोनों पॉइंट्स का स्क्रीनशॉट लो और उसका लो, फिर मैं उसको जल्दी फिर हटाता हूं, जल्दी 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 फटाफट हो जाए तो बताइएगा, जल्दी हो जाए तो बताइए। चलो हो गया। चलिए अब देखो मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूं। ना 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 ना, ये देखो, ये देखा। अब यहां क्या होता है, डबल बॉन्ड है, एक डबल बॉन्ड टूटेगा, क्लीव, टूटेगा भाई टूटेगा, टूटेगा भाई टूटेगा। ये देखो, अगर एक टूटा तो एक इसका फ्री, एक इसका फ्री, यही होगा ये। अब एक बी आर इसके पास और एक बी आर इसके पास, एक बी आर इसके पास और एक बी आर इसके पास। दिख रहा है क्या नहीं दिख रहा है? ये देखिए, अब अगर आप ध्यान से देखें तो यहां पर कितने मॉलिक्यूल थे, दो। यहां पर कितने मॉलिक्यूल मिले, एक ही मॉलिक्यूल। और ये दो मॉलिक्यूल आपस में ऐड हो गए हैं और एक सिंगल प्रोडक्ट तैयार कर रहे हैं, इसीलिए इस रिएक्शन को कहेंगे अपन क्या सर जी, addition reaction. क्या कहेंगे, addition addition reaction. क्या कहेंगे सर जी? Addition reaction, कोई दिक्कत की बात नहीं है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, यहां पर पाई बॉन्ड का क्लीवेज हुआ है, यहां पर पाई बॉन्ड का क्या हुआ है? क्लीवेज हुआ है, और यहां पर न्यू सिग्मा बॉन्ड फॉर्म हुए हैं, दो सिग्मा बॉन्ड फॉर्म हुए, चेक करो, न्यू दो सिग्मा बॉन्ड फॉर्म हुए, एक ये वाला और एक ये वाला। न्यू दो सिग्मा बॉन्ड फॉर्म हुए हैं और यहां पर पाई बॉन्ड का क्लीवेज हुआ है। देखिए पाई बॉन्ड का क्या हो गया है? क्लीवेज हो गया। यही दो पॉइंट्स अपन ने अभी देखे थे, यही दो पॉइंट्स अपन ने देखे थे। बिल्कुल सिंपल रिएक्शन है, कोई टफ वाली बात इसके अंदर नहीं है। हमने कहा ठीक है। Such reactions are typically compounds containing multiple double and triple bonds, यही बोला। ऐसी रिएक्शन के अंदर मल्टीपल बॉन्ड्स प्रेजेंट होते हैं, डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड। हमने डबल बॉन्ड दिखा दिया। एक और रिएक्शन करवाई है इनने, इनने एक और रिएक्शन कराई है, वो भी अपन अभी करा के दिखा देंगे, ठीक है। पहले उसका स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी जल्दी, उसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। चलिए कराइए नोट डाउन, हटाने वाला हूं सर जी। चलो बढ़िया, अब आपको ये वाली रिएक्शन दिखाता हूं। अरे शानदार है, मजेदार है, मजेदार है, मजेदार है। देखो ये देखो, अब देखो दो मॉलिक्यूल है, molecule number A, molecule number B, दोनों मिलके एक सिंगल बनाएंगे, इसलिए addition reaction है। साथ ही साथ अगर आप देखें तो भैया पाई बॉन्ड्स है। साथ ही साथ अगर आप देखें तो कौन से बॉन्ड है? पाई बॉन्ड है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। कौन से बॉन्ड है? पाई बॉन्ड है। चलिए ओके, अब देखिए ये पाई बॉन्ड टूटेगा तो एक इसको दे दो, एक इसको दे दो, जिसको आपको मर्जी है वो दे दो। देखो ये CH2 था, एक H आ गया तो क्या बन जाएगा? CH3 single bond, और क्या बन जाएगा? CH2, और इसके पास क्या पहुंच जाएगा? Cl। देखिए सर एक सिंगल प्रोडक्ट तैयार हो गया, सिंगल प्रोडक्ट तैयार हो गया, एक सिंगल प्रोडक्ट तैयार हो गया, कोई दिक्कत की बात नहीं है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात भैया, इसका नाम, इसका नाम, इसका नाम बिल्कुल ध्यान रखना है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। इसका सिंगल प्रोडक्ट का नाम आपको याद रखना है। वैसे मैं चाहता हूं भैया इसका नाम आप ही बताओ, बता दोगे? कमेंट सेक्शन में बता दो इसका नाम जल्दी, कमेंट सेक्शन में इसका नाम बता दो जल्दी।
कमेंट सेक्शन में इसका नाम बता दो जल्दी, फटाफट, जल्दी जल्दी जल्दी। कमेंट सेक्शन में इसका नाम चाहिए क्लोरोइथेन का। किसका नाम सर? क्लोरोइथेन का। बढ़िया तरीके से, एक नंबर तरीके से इसका नाम अपन को चाहिए, कोई दिक्कत की बात नहीं होनी चाहिए, कोई भी दिक्कत की बात नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ठीक है, बोल दिया मैंने नाम वैसे भी। चलो आप देखो आगे, सेम इनने भी यही किया, एच एक्स लिया, इनने क्या करा, एक्स को यहां दे दिया, एच को यहां दे दिया। इसका भी रूल है, एच इसके पास क्यों गया? हाँ ये बात करेंगे अपन, ये बात करेंगे बिल्कुल, ठीक है। आगे देखिए, on the basis of the intermediate species addition reaction can further classified into following two categories. दो कैटेगरीज में addition reaction को बांटा जा रहा है, दो कैटेगरी में बांटा जा रहा है addition reaction को, ठीक है। क्लियर है इतना? पहले इसका स्क्रीनशॉट लो बढ़िया तरीके से, फिर अपन आगे बढ़ते हैं, ठीक है, जल्दी फिर आगे बढ़ेंगे, जल्दी स्क्रीनशॉट लो। चलिए कोई दिक्कत तो नहीं है, चलिए आगे देखेंगे बढ़िया तरीके से। ये देखिए सर, पहला electrophilic, electrophilic addition reaction. Sir दो टाइप की रिएक्शन होती है, एक होती है इलेक्ट्रोफिलिक, एक होती है न्यूक्लियोफिलिक। सर इस बार इतना लोड नहीं लेना है कि इलेक्ट्रोफिलिक क्या है, न्यूक्लियोफिलिक क्या है, अपन पढ़ चुके हैं। इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटेंस क्या होते थे अपन ने वो भी देख लिया था, इलेक्ट्रोफाइल्स क्या होते हैं, साथ ही साथ अपन ने न्यूक्लियोफाइल्स देख लिया था वो भी क्या होते हैं। बढ़िया तरीके से कोई दिक्कत की बात नहीं थी, ये सारी चीजें अपन क्या कर चुके थे, खत्म कर चुके थे बढ़िया तरीके से, एक नंबर तरीके से अपन ये चीजों को क्या कर चुके थे, ओवर कर चुके थे, फाइनल कर चुके थे, खत्म कर चुके थे। कोई दिक्कत की बात यहां पर अपन को देखने को नहीं मिल रही थी। मैंने कहा चलो अच्छी बात है, मैंने कहा अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहां देखिए, here the electrophilic part of reagent initiate the reaction, कि बेसिकली जो रिएजेंट का इलेक्ट्रोफिलिक पार्ट होता है वो रिएक्शन को क्या करता है, यहां पर इनिशिएट करने का काम करता है। बहुत सिंपल सी बात है सर, एक बॉन्ड टूटेगा, ये वैलेंसी फ्री, ये वैलेंसी फ्री, एक बी आर इसके पास और एक बी आर इसके पास, देखिए क्या बन गया C H two B R, और यहां पे क्या बन गया C H two B R. अब इसकी अगर बात करें नाम की तो क्या नाम हो जाएगा सर जी, वन टू डाइब्रोमो इथेन। क्या नाम हो जाएगा, वन टू डाइब्रोमो इथेन। क्या नाम हो जाएगा सर जी, वन टू डाइब्रोमो इथेन। बिल्कुल सिंपल रिएक्शन है, बिल्कुल अच्छी रिएक्शन है, मजेदार रिएक्शन है, कोई दिक्कत की बात अपन को यहां पर देखने को नहीं मिल रही है। जल्दी नोट डाउन करेंगे, जल्दी जल्दी जल्दी, बिल्कुल शानदार तरीके से नोट डाउन करने वाले हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
जल्दी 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 हो जाए तो बताइएगा, कंफर्म, ठीक है। चलो सेकंड वाला, सेकंड सेकंड सेकंड, ये देखिए न्यूक्लियोफिलिक addition reaction. जी हां, न्यूक्लियोफिलिक addition reaction, कोई दिक्कत की बात नहीं है। In this reaction the nucleophilic part of reagent initiates the reaction. जो अपना पार्ट होता है रिएजेंट का, रिएजेंट जो होता है अपना, रिएजेंट जानते हो ना, ये रहा रिएजेंट। अब इसमें कौन सा पार्ट है अपना, न्यूक्लियोफिलिक पार्ट। कौन सा पार्ट, न्यूक्लियोफिलिक पार्ट। ये रिएक्शन को इनिशिएट जब भी करेगा ना, तो उस रिएक्शन को कहते हैं nucleophilic addition reaction. The these addition are seen in those compound which have unevenly distributed electron crowd, have a pi bond between the atom of different electronegativities. मतलब क्या होता है सर, जैसे एल्डिहाइड और कीटोन की बात करता हूं तो ध्यान से देखिए, ये देखो ये एल्डिहाइड है। अब इसमें क्या होता है समझना sir, oxygen is more electronegative as compare to carbon, तो ऑक्सीजन ये वाले बॉन्ड को ऊपर खींच लेगा। जब ऊपर खींच लेगा तो आप जानते हो सर जी ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव, ऑक्सीजन के ऊपर माइनस चार्ज और इसके ऊपर हो जाएगा प्लस चार्ज, और ये लग गया एक हाइड्रोजन, ये लग गया एक हाइड्रोजन ऐसा। तो इस कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज और इस ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज। ये देखिए ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव चार्ज, इस तरीके की चीजें अपन को देखने को मिलती है। इस तरीके का चीज इसके अंदर अपन को देखने को मिल जाएगी। Pi electron of electron crowds of aldehyde and ketones. जब अनइवन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है तो इस केस में अपना होता है न्यूक्लियोफिलिक addition reaction, और जब इस तरीके की चीजें नहीं होती तो फिर अपना क्या होता है, इलेक्ट्रोफिलिक addition reaction, जो अपन ने अभी पीछे देखा था। तब कैसा हो जाता है अपना, तब होता है अपना कौन सा, इलेक्ट्रोफिलिक addition reaction, और ये है अपना nucleophilic addition reaction, nucleophilic addition reaction. कोई दिक्कत की बात नहीं है, बढ़िया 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 बढ़िया, एक नंबर एक नंबर एक नंबर एक नंबर, डन, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलिए तो याद रखेंगे nucleophilic addition reaction, nucleophilic addition reaction, clear. चलो अब ये देखिए सर, Rearrangement Reaction लास्ट क्या है sir, rearrangement reaction, rearrangement reaction, reaction involving the migration of an atom or a group from one side to another within the same molecule are called rearrangement reaction. बात करेंगे इस पर, रीअरेंजमेंट कैसा होता है क्या नहीं होता, बस ये। अरे अपने आइसोमर्स पढ़े थे ना, वैसे ही होता है। देखो मैं आपको दिखाता हूं, देखो ब्रोमोब्यूटेन बनाते हैं बहुत प्यार तरीके से, ये बन गया ब्रोमोब्यूटेन, ठीक है। अरे बेसिकली ये आइसोमर ही है, ये मान लो। अब एक रिएजेंट डालो इसमें, एनहाइड्रस AlCl3, तो पता है क्या होगा, एनहाइड्रस AlCl3, तो ये जो Br है ये उचक के यहां लग जाएगा, तो क्या बनेगा CH3 CH2 CHBr और यहां पर CH3। ये देखो सर, पहले Br कौन से नंबर पे था, वन नंबर पे। पहले Br कौन से नंबर पे था, वन नंबर पे, यहां पे। और अभी कौन से नंबर पे, टू नंबर पे, दिख रहा है। तो इसको अपन कहते हैं ब्रोमोब्यूटेन और इसको अपन कहते हैं टू ब्रोमोब्यूटेन। क्या कहते हैं, टू ब्रोमोब्यूटेन। ये बात हमेशा याद रखना, ऊपर वाला ब्रोमोब्यूटेन, नीचे वाला टू ब्रोमोब्यूटेन, ये बात। और ये जो रीअरेंजमेंट हुआ, एक से पहले वाले से दूसरे वाले पे आ गया, पहले यहां बैठा था अब यहां बैठ गया, अब यहां बैठा था अब यहां बैठ गया, तो ये हो गया रीअरेंजमेंट। होता है ना, आप लोग जाते थे दो दोस्त को जुदा करके अलग अलग बिठा दिया जाता था, तो रीअरेंजमेंट कर दिया क्लास में, वही वाली बात है। In this reaction nothing is added from outside and nothing is eliminated. इसमें कुछ नहीं आता, बाहर से कोई आया क्या, नहीं, बाहर गया क्या कोई, नहीं किया, बस उसकी पोजीशन को चेंज कर दिया, इसीलिए इसको कहते हैं rearrangement. Example one bromobutane rearrange to two bromobutane in the presence of anhydrous AlCl3 at 575 Kelvin. At 575 Kelvin, बिल्कुल तरीके से 575 केल्विन पे ये चीज अपन ने यहां पर कर ली है, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं आई है। चलिए, कोई दिक्कत तो नहीं, कोई दिक्कत तो नहीं। ये था अपना ब्रोमोब्यूटेन और ये था अपना टू ब्रोमोब्यूटेन, ब्रोमोब्यूटेन और टू ब्रोमोब्यूटेन। कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बढ़िया तरीके से सारी चीज क्लियर हो गई है। डन डना डन डन। कैसा सर? डन डना डन डन। तो यही था सर आपके पास addition reaction और Rearrangement Reaction. सर बढ़िया चैप्टर है, शानदार। और ये इसमें था अपन ने जो यहां पर क्या कर लिया है, खत्म कर लिया है इस पार्ट को, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं आने वाली है। ठीक है, चलिए डन डन। अब समझो, अब यहां पर बात को समझना, थोड़ी इंपॉर्टेंट बात बतानी है। तो सर ऑर्गेनिक के अंदर अपन ने ये खत्म कर लिया है, आज लास्ट लेक्चर लास्ट लेक्चर यहां पर निपटा दिया है, जिसका नाम है अपना, जिसमें अपन ने आज देखा क्या, addition reaction, addition reaction. और addition reaction में भी क्या देखा अपन ने, एक तो देखा अपन ने इलेक्ट्रोफाइल addition reaction, फिर एक देखा न्यूक्लियोफाइल addition reaction, एक हो गया अपना क्या इलेक्ट्रोफाइल और एक हो गया अपना न्यूक्लियोफाइल। फिर अपन ने देखा क्या rearrangement reaction, rearrangement reaction. Sir इनका अभी सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट देखने को मिलेगा अपन को कहां पर, आगे वाले में। बढ़िया, शानदार, लाजवाब, वहां देखने को मिलेगी ये चीजें सब, और शानदार आएगी सर, एक नंबर आते हुए चलेंगी। तो उन चीजों को थोड़ा सा देखना पड़ेगा अपन को बढ़िया तरीके से, एक नंबर तरीके से। कोई दिक्कत? अच्छा, एक बार आज कमेंट सेक्शन में सब लोग लिखेंगे substitution reaction, elimination reaction, addition reaction और Rearrangement Reaction, चारों में से सबसे बढ़िया रिएक्शन आपको कौन सी लगी और कौन सी चमका है, जल्दी सब लोग लिखेंगे। चारों रिएक्शन में से सबसे बढ़िया रिएक्शन कौन सी लगी और कौन सी रिएक्शन चमकी है आप लोग के लिए सबसे ज्यादा। जल्दी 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 सर, मजा आना चाहिए सर, मजा आना चाहिए, मजा आना चाहिए बिल्कुल, समय बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करेंगे। ठीक है, कोई दिक्कत, कोई दुख, कोई परेशानी हो तो बताते चलिए भैया, मेरे को तो नहीं है, आप लोग को कोई परेशानी हो तो बता दीजिए, मेरे को तो क्लियर है। तो बस आपको यह बताना है चारों लेक्चर में सबसे शानदार क्या रहा है, सबसे धुआंधार क्या रहा है, फटाफट जल्दी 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 जल्दी, चारों में से चमका कौन सा है और आपका फेवरेट कौन सा है, जल्दी बता दीजिए। ठीक है, डन। स्क्रीनशॉट लिया इसका, इसका ले लिया, ठीक है, डन। नारन नारन नान नारन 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 ना, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब important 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 sir, आप सभी को पता है Magnet Brains के दो चैनल हैं, English medium as well as Hindi medium. और इंग्लिश मीडियम में CBSE रेगुलरली 11th 12th के recorded lecture, live lecture, crash course, 11th 12th, e books, e notes सब कुछ आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। और ई नोट्स, ई बुक्स की डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, क्लिक करिए, ग्रैब करिए, सारे नोट्स आपके हाथ में आ जाएंगे। और सर यही नहीं है, सिर्फ chemistry नहीं, हर स्ट्रीम हर सब्जेक्ट आपके लिए अवेलेबल है। जाके देखिए सर, पूरी जान से हर टीचर लगा हुआ है। और स्पोकन इंग्लिश, सीयूटी, एनटीएसई, ओलंपियाड जैसे सारे कोर्सेज करवाए जाते हैं। कुछ भी ऐसा नहीं है सर जो छोड़ा जाए, जो ऐसा है जो रखा जाए आपके लिए वो बिल्कुल कुछ भी नहीं है। ये बात हमेशा याद रखना। फिर हिंदी मीडियम भी है सर, cbse का हिंदी मीडियम भी है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। कोई भी आपका दोस्त हो भैया बोलिए आजा, पढ़ेंगे जान से, सारी चीज करेंगे शान से, एक नंबर, कोई दिक्कत आपको देखने को नहीं मिलेगी। साथ ही साथ important board, UP board, Bihar board और एमपी बोर्ड सर सबको कवर किया जाता है शानदार तरीके से, मजेदार तरीके से, ए वन तरीके से, कोई दिक्कत की बात अपन को देखने को नहीं मिलेगी। साथ ही साथ साथ ही साथ यही नहीं सर, कंसेप्ट तो समझ में जाता है सर, नोट्स में दिक्कत तो मैंने कहा ना, E notes E books sir description में अवेलेबल है, जाइए आपको दिख जाएगा डिस्क्रिप्शन में, फटाफट देखो, मजेदार तरीके से देखो, शानदार तरीके से देखो, कोई दिक्कत की बात आपको नहीं आने वाली है। पक्का डन? कोई दिक्कत हो तो बताइए, मेरे हिसाब से तो कोई दिक्कत की बात नहीं होनी चाहिए। सारे लेक्चर्स को आप Magnet Brains पे यूट्यूब पे तो देख ही रहे हैं, अगर आप चाहें दे तो Magnet Brains की वेबसाइट पे भी देख सकते हैं। शानदार तरीके से, मजेदार तरीके से आपको आनंद आएगा, एक नंबर आनंद आएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। इधर पे एड फ्री है, डिस्ट्रैक्शन भी कम होगा, लेकिन अगर आप यूट्यूब पे भी बढ़िया देख रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर लेक्चर शानदार लगा है तो लाइक, शेयर और अगर कोई नया है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आज के लिए इतना ही, अब मिलेंगे कल सेम टाइम सेम जगह। कल आके मिलिए, कल मिलते हैं एक और बेहतरीन, एक और ताबड़तोड़ लेक्चर के साथ, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, अलविदा लेना चाहेंगे। Okay, bye bye, thank you so much.